आपने दुनिया के सबसे अमीर, सबसे गरीब, सबसे गंदे, सबसे साफ जैसे देशों के बारे में एकसर सुना होगा, इनमें एशिया के भी समरिद्ध से लेकर गरीब और अच्छे से लेकर खुशाल देश शामिल है, लेकिन अगर कोई आप से पूछ लेगी भाईया ये ब हिरता है, और आबादी के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा महध्य दूइब है, यहां दुनिया की कुल आबादी का करीबन 60 प्रतिशत हिस्सा बसा हुआ है, और कुल देश है 48, जिन में से कुछ अपने बड़े आकार के लिए फेमस हैं, तो कुछ अपने छोटे आकार क पे आता है फिलिस्तीन जो इन दिनों अपने एक छोटे से हिस्से यानि कि गाजा पट्टी को लेकर इस्राइल के साथ चल रही जंग को लेकर सुर्खियों में बना हुआ है फिलिस्तीन महस 6,025 वर किलोमीटर एरिया के साथ ही साथ एशिया का पांचमा सबसे छोटा देश है ये असल में पश्युम एशिया में बसा हुआ है और इसे इसराइल, वेस्ट बैंक, गाजा पट्टी और पश्युमी जॉर्डन के कुछ हिस्सों को शामिल करने के लिए माना जाता है देश की टूटल आबादी है करीबन 24,94,000 मतलब जादा नहीं है और जिसका जादा तर ह इसलाम धर्म को मानता है, करीबन 86 प्रतिशत लोग फिलिस्टीन में इसलाम धर्म को मानते हैं, जबकि 13 प्रतिशत के करीबन यहां पे यहूदी धर्म से जुड़े लोग भी बसे हुए हैं, अब बागी के 1% जो है, वो माइनरोटीज की संख्या है, हाला कि युद्ध के ब लेकिन मक्का के निर्मान से पहले हर मुसल्मान फिलिस्टीन में मौजूद मस्जिद अल-अकसा की तरफ मू करके नमाज अदा किया करते थे, फिलिस्टीन लंबे समय तक मुस्लिमों का गड़ रहा है, हाला कि बाद में देश का करीबन 88 प्रतिशत हिस्सा यहूदीयों के ह चला गया और 1920 वाले फिलिस्टीन का मातर 12 प्रतिशत हिस्सा ही अब मुसल्मानों के बचा है, फिलिस्टीन कुछ साल पहले तक एक बहुत ही बढ़िया शान देश हुआ करता था, जहां ना कोई विवाद था, ना जगड़ा, लेकिन इसराइल के साथ सालों पुराने विव इरिया महस 5765 वर किलो मेटर का है, लेकिन छोटा होने के बावजूद भी ये काफी समरिद देश है, जादातर अर्भी देशों की तरह ब्रुनई की कमाई का भी मेन जरिया पेट्रोलियम ही है, दो हजार बाइस के हिजाब से देश की जीडिपी 1668 करोड योएसडी है, जिस से छोटे देशों में शुमार रहता है, यहाँ प्रती स्कॉयर किलो मेटर के एरिया में आपको जादा नहीं, 86 लोग देखने को मिल जाएंगे, सोचो, only 86 पीपल्स, यहाँ चारो तरफ शान्ती ही शान्ती है, जहाँ देखो के वहाँ बढ़िया सन्नार्टा मिलेगा, यही कारण है कि ब्रुनेई को दुनिया की शान्त देशों में शुमार किया जाता है, यहाँ पब्लीक वेहिकल्स की संख्या भी काफी कम है, लेकिन हाँ प्राइबेट वेहिकल्स अच्छे खासे हैं, क्योंकि लोगों के पास पैसा अच्छा खासा है, जिस वज़े से हर कोई अ के मज़े ही मज़े हैं, इस देश के सुल्दान हचनल बोल किया को दुनिया के सबसे अमीर लोगों के लिस्ट में शुमार किया जाता है, ब्रुनेई में एक कानून चलता है कि हर घर के मुखे कमरे में सुल्तान की तस्वीर जरूर होनी चाहिए, मुस्लिम संस्कृती के कार सबसे चोटा देश है, ये देश 50 किलो मीटर लंबा है और जब की 16 किलो मीटर चोड़ा, सोजो कितना चोटा है, अपने हां के एक शहर के बराबर, देश की राजधानी है मनावा जिसे काफी खुबसूरत शहर भी माना जाता है, लैंड रेक्लमेशन एक्टिवीटीज की ब सबसे पहला देश है, 1932 के लगबगी यहां तेल की होश कर ली गई थी, और आज देश की एकॉनवी में जाधा तर धक्का, पेट्रोलियम और नैच्रल गैस ही लगाती है, 2022 के कोर्डिंग बहरीन की टोटल जीडीपी है करीवन 4438 करोड यूएजडी, जिसमें से 11% के करीव बहरीन को आज दुनिया के सबसे अमीर तरीन देशों में शुमार किया जाता है, लेकिन यह देश हमेशा से ऐसा नहीं था, बलकि 1930 से पहले तो ऐसा था कि बहरीन के पास ना तो जादा पैसे दे और ना ही कोई अच्छा सेक्टर जिससे वो कमाई कर सकें, लेकिन तेल की अपने दिल्ली से भी चोटा है और इसे 1971 में आजादी मिली थी, 1990 में कुवैट पर इराक के हमले के बाद बहरीन संयुक्त राश्र संग का सदस्य बना और आज ये अरब कंट्रीज में से एक है जहां की भाशा अर्भी है, इसके अलावा इंग्लिश भी यहां जादा तर ल उची बिलिंग्स, लग्जूरियस लाइफस्टाइल, सुरक्षद वाता वरंण और चारो तरब बिखरी खुबसूरती वाले इस देश के सपने हर कोई योबा को आते हैं, बविश्य बनाने के लिए सिंगापूर से बहतरीन जगह आज के टाइम पर कोई नहीं है, और देश की कोलाबादी 60,52,700 के करीबन है, ये देश मॉडरन टेकनोलोजी से लहस है और यहां की प्राचीन संस्कृति भी कमाल की है, देश की एकॉनोमी में रीड की हड़ी का काम करता है, यहां पे बैंकिंग सेक्टर और यहां के बैंक्स इतने ज़्यादा सेफ माने जाते ह बिजनस करने के लिए भी ये one of the best country है, manufacturing, tourism, hospitality, ये वो सेक्टर से हैं जो सिंगापूर की GDP में काफी हद तक सपोर्ट करते हैं, 2023 तक यहां हर 6 में से एक घर करोड़ पतियों का है, सोचो जिस घर की गंटी बजाओगे करोड़ पति बाहर निकलेगा, अलाकि 1950 से पहले ये ज की जुपड़ियों से लैस एक देहदी गरीब देश हुआ करता था, जहां गंदगी जादा थी, पैसे कम थे, लेकिन फिर आए ली कुवान यू, जिन्होंने सिंगापूर की तस्वीर ही बदल दी, और आज इसे दुनिया के सबसे कामियाब देशों में गिना जाता है, करने पर दो साल की कैद और एक लाख डॉलर का जुर्माना भरना पड़ सकता है, यहां क्राइम करने पर रियायत नहीं, सक्त से सक्त सजा दी जाती है, इसलिए बच्चों से लेकर बढ़ों और महिलाओं तक के लिए, यह सबसे सुरक्षित देश है, सिंगापूर को दुनि 1965 में मलेशिया ने आजात कर दिया कि भाईया जाओ जीओ अपनी जिंदगी क्यों परिशान हो, नेक्स्ट है माल दीव्स, जी हा दोस्तों माल दीव्स ही एशिया का सबसे चोटा और खुबसूरत देश है, इंडियन ओशियन में इस्तित माल दीव्स भारत के लक्षदीब स 754 किलोमेटर की दूरी परिस्तित है, माल दीव्स का टूटल शेतरफल 300 वर किलोमेटर का है और यहां करीबन 5,17,888 लोग रहते हैं, इस लिहासे माल दीव्स एरिया और आबादी दोनों ही मामलों में एशिया का सबसे चोटा देश है, माल दीव्स असल में एक आइलेंड जो कि 1102 ने के लगभग टापूँ से मिलकर बना है, हाला कि इन में से महस 200 आइलेंड पर ही लोग बसे हुए हैं जबकि बाकी सब विरान पड़े हुए हैं, भारत की ही तरह माल दीव्स भी कभी अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था, लेकिन साल 1905 में गुलामी के बेड तो माल दीव्स ने तुरंट एक्षन लिया, क्योंकि माल दीव्स में जाता तर सेलानी तो भारत से ही आते हैं, तो भारत से पंगा कैसे लोगे भाई, माल दीव्स में प्राकृतिक सुंदर्ता, जीव जन्तु और बनस्पतियों का बंडार पड़ा हुआ है, इस देश में म पुद्र की आगोश में समाते देशों के लिस्ट में शुमार है, जिसके कुछ सालों बार डूप जाने की भी आशंका है, देश में जादा तर आबादी मुस्लिमों की है और कहते हैं कि मुस्लिम व्यापारी यहां इसलाम लेकर आए थे, और बार्मी सदी के मतितक माल देश की आधिकारिक भाषा दिवेही है, जो कि यहां की आम भाषा है, यह एक इंडो आरियन भाषा है और शिलंका की सिंहल भाषा से काफी मेल खाती है, देश के लोग ऑफिशल भाषा के साथ साथ अंग्रेजी भी अच्छी खासी बोल लेते हैं, जिससे सैलानियों को खा पहली अंडर वाटर काबिनेट मीटिंग हुई थी, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड और आश्चरी की बात है कि वही आप आरी है नीचे मीटिंग हो रही है, वहाँ खैर चलिए दोस्तों, यह थे एशिया के सबसे पाच छोटे देश, आपको इनमें से कौन सा देश सब अपना खास से भी जादा ख्याल रखिए और बहुत कुछ रहिए